आपने जो मछली पकड़ी थी वो कितनी बड़ी थी? इतनी बड़ी? इतनी बड़ी? या इतनी बड़ी? फोटोग्राफिक सबूत के बिना ये साबित नहीं हो सकता कि आपने बहुत बड़ी मछली पकड़ी थी। और ये मछली पकड़ने की शुरुआत ऐसी ही रही है। वास्तव में सैकड़ों साल पहले फोटोग्राफी के आने से बहुत पहले जापानी मछुआरों ने बड़े शिकार को रिकॉर्ड करने का अपना तरीका खोज लिया था। उसे वे ग्योताकु कहते थे। ग्योताकु मछली को प्रिंट करने की प्राचीन जापानी कला है, जिससे आधुनिक कैमरे के आने से पहले बड़े शिकार रिकॉर्ड किए जाते थे। ग्यो मतलब मछली और टाकू मतलब छाप। ग्योताकु के विकास के बारे में कई कहानियाँ प्रचलित हैं, लेकिन इसकी शुरुआत मूल रूप से मछुआरों के साथ हुई थी, जिन्हें सौ साल पहले पकड़ी गई मछलियों की प्रजातियों और आकार को रिकॉर्ड करने के लिए एक तरीके की जरूरत थी। मछुआरे समुद्र में कागज, स्याही और ब्रश लेकर जाने लगे। वे समुद्र की रोमांचक कहानियाँ सुनाते थे। चूँकि जापानी कुछ मछलियों की पूजा करते थे, इसलिए मछुआरे इन मछलियों को रगड़ कर चित्र बनाते और उन्हें छोड़ देते थे। चित्र बनाने के लिए वे मछली को गैर जहरीली सुमी स्याही से रंगते थे और उसे चावल के कागज पर छाप लेते थे। इस तरह उन्हें छोड़ा जा सकता था या साफ करके बेचा जा सकता था। इस तरह के पहले प्रिंट केवल रिकॉर्ड के लिए थे और बहुत सीधे साधे थे। 19वीं सदी के मध्य में उन्होंने आँखों के विवरण और अन्य खूबियों को चित्रित करना शुरू कर दिया। मशहूर रईस लॉर्ड सकाई एक शौकीन मछुआरा था और जब उसने एक बड़ी मछली पकड़ी, वो उस बड़ी रेड सी ब्रीम की यादें सजोकर रखना चाहता था। ऐसा करने के लिए उसने अपनी पकड़ी हुई मछलियों को प्रिंट करने के लिए मछुआरे नियुक्त किए। इसके बाद कई मछुआरे उसके पास अपने ग्योताकु प्रिंट लाने लगे और अगर उसे उनका काम पसंद आता तो वो उन्हें अपने लिए प्रिंट करने के लिए काम पर रख लेता था। एदो काल के दौरान महल में कई प्रिंट टंगे दिखाई देते हैं। उसके बाद ग्योताकु उतना लोकप्रिय नहीं रहा और वो धीरे-धीरे गायब होने लगा। आज ग्योताकु फिर से एक लोकप्रिय कला बन गया है जिसे कई लोग पसंद करते हैं और कहा जाता है कि प्रिंट मछुआरों के लिए गुड लक लाते हैं, पर कला अब पहले की तुलना में काफी अलग है। अधिकांश कलाकार अब इसे परीक्षण और त्रुटि से अपने आप सीखते हैं। प्रिंट करने से पहले मछली को छपाई के लिए तैयार किया जाता है। सबसे पहले कलाकार मछली को एक खोखली सतह पर रखता है, फिर कलाकार पंखों को फैलाता है और उन्हें बोर्ड पर पिन लगाकर सुखाता है। फिर मछली को पानी से धोया जाता है। प्रिंट करने के दो तरीके हैं। अप्रत्यक्ष विधि चावल के पेस्ट का उपयोग करके मछली पर कपड़ा या कागज चिपकाते हैं। फिर कलाकार टोम्पो या रेशम से ढकी रुई से प्रिंट बनाने के लिए कपड़े या कागज पर स्याही डालता है। इस विधि में अधिक कौशल और मछली से कागज निकालते समय अधिक ध्यान की जरूरत होती है ताकि कागज फट न जाए। प्रत्यक्ष विधि में कलाकार सीधे मछली को पेंट करता है और फिर नम कपड़े या कागज को मछली पर धीरे से दबाता है। इन दोनों तरीकों में कोई भी दो एक जैसे प्रिंट नहीं मिलते हैं, लेकिन दोनों से मछली के सुंदर चित्र जरूर मिलते हैं। फाइनल टच के लिए कलाकार एक चॉप या एक मोहर का उपयोग करता है और अपनी कृति पर हस्ताक्षर करता है। उसे उठाकर कह सकता है, मछली वाकई इतनी बड़ी थी।
सीखते रहना चाहते हैं? हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइन पर रहें और जिज्ञासु बने रहें।